हेलो एवरीवन और वेल्कम बैक टो आचैनल यूनिफ प्रेप हब आज की वीडियो में मैं आपके लेके आई हूँ एम्यू इंग्लिश स्टेशल पार्ट फॉर यह एम्यू क्रैश कोस 2425 का हिस्सा है जो कि हमने लॉंच किया है आपके लिए इसमें आपको मिलेंगी लाइफ क्लासे साथ ही साथ पीडियेफ नोज एम्जी क्यू सेरीज और मॉक टेस्ट मॉक टेस्ट हम लाइफ करने वाले हैं फॉर्स जून यानि की कल से कल आपको पहला मॉक टेस्ट मिल जाएगा आपके लिए रिजिटेशन करने का ताइम आज तक ही है कल सुबह हम मॉक टेस्ट अगर आपको मॉक टेस्ट कल वाला चाहिए तो आपको आज ही अभी रिजिटेशन करना होगा करने के लिए आपको हमारे नंबर पर हमें वाट्स एप करना होगा डबल एट फाइन फॉर सेवन फॉर नाइन जिरो तो यह नंबर लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है और साथ ह आपको यह बता दूं कि इस एम्यू क्रेश कोस की कॉस्ट है 199 आपको इस में लाइफ क्लासे पीदिएफ मॉक और साथी साथ में सीक्यू सीरीज मिल रही हैं ओनली इन 199 रुपीस तो लेट्स बगें विडियो कुश्चन नमर वन इस यूज़ प्रिफिक्स तो में का वर्ड यूज़ अब हम कर रहें वर्ड फॉर्मेशन यह वर्ड फॉर्मेशन का हिस्से एसमें से एक दो कुश्चन तो जरूर ही आठाते हैं तो यहां पर आपको प्रिफिक्स और सफिक्स पता होना चाहिए कि क्या है यूज़ प्रिफिक्स तू में का वर्ड नेगिटिव और व प्रिट कर पाए हैं तो आपके पास ऑप्शन है ए अनफेर बी इनफेर सी मिस्टेव दी अनफेर करेक्ट ऑप्शन है ए अनफेर कोश्चन नमबर टू पर बढ़ते हैं यूज़ प्रिफिक्स तू में का वर्ड नेगिटिव इस पर वर्ड है कॉंपीटेंट इस पर इनकॉंपेटेंट कॉश्चन नमबर थर्ड यूज़ ऐस अफिक्स तू फॉर्म एन एज्चेक्टिव वर्ड एज्चेक्टिव फ्रम वर्ड गिल्ट गेल्ट एक सफिक्स की थे तरह यूज़ करना है एक प्रिफिक्स वह बेस वर्ड के आगे लग रहा तो सफिक्स बेस adjective from two words slow plus move. आपको एक compound adjective बनाना है in the words it is slow and move. A. Slowing move. B. Moving slow. C. Move slowly. D. Slow moving. Correct answer is D. Slow moving. Question number five. Find the correct word formation chain. यह chain है noun adjective of verb की. वर्ड है analysis. आप्शन है analyzer analytical analyze. B. Analyzer analytic analyze. C. Analyst analytical analyze. D. Analyzable analyzize. Correct option बनता है C. Noun में आता है analyst adjective analytical verb analyze. इस तरह से analysis word का correct formation हो रहा है. Question number six पे चलते हैं. It is from a compound adjective from two words single plus story. अब compound adjective निकालना है आपको दो words से that is single and story. Option is single story. B. Single storied. C. Story single. D. Single storing. Correct answer बनता है इसमें A. Single story. Question number seven. अब यहां तक मैंने आपको word formation के सारे types बता दी हैं कि कौन कौन से type के question आ सकते हैं. यहां पर हम थोड़े questions करने वाले हैं identification of errors के. यहां पर seventh question है. China has dash people than Canada. option है few, some, fewer, more. Correct answer is D. China has more people than Canada. option question 8. Opposite of professionalists. Professional का opposite क्या होता है? options है A. Amateur, B. Immature, C. Tradesman, D. Custom. Correct answer is A. Amateur. opposite of professionalists. Amateur. Question number nine. Sachin did not play so as Saurav did. आपको fill in the blank बताना है? That is A. Well, B. Good, C. Better, D. Best. correct answer is well. Option number A. Sachin did not play so well as Saurav did. question number 10. The abstract noun of youngest. Young का abstract noun क्या बनता है? option है A. Youngest, B. Youth, C. Younger, D. Young. correct answer is option number B. Youth. Abstract noun यंग का youth होगा. तो आज की वीडियो में इतना ही कल एक नए टॉपिक के साथ इंग्लिश में वापस लॉटेंगे. अगर आपको हमारा EMU Crash Course जोईन करना है तो तुरंत हमें मेसेज कीजिए. नमबर डिस्क्रिप्शन में है और साथ ही हमारे बाकी लिंक्स पी डिस्क्रिप्शन में अवलेबल है. दाट वस इट फो दे वीडियो. थैंक यू.